नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आप ही के यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, हम लोग यहाँ डिस्कशन करने वाले हैं पांच स्टॉक्स के बारे में, फाइव स्टॉक्स के बारे में, जहां पर कंपनी की तरफ से इंपॉर्टेंट अपडेट्स, इंपॉर्टेंट ट्रिगर्स आ रहे हैं। तो फ्रेंड चलिए स्टार्ट करते हैं with the first company for today. नाम देख सकते हैं वो है Dixon Technologies. Thirteen thousand twenty seven का भाव भाव है आज के दिन में। इसका क्लोजिंग प्राइस है one point three six percent यहाँ पर उछाल के साथ क्लोजिंग देखने को मिल रहा है। फ्रेंड ये एक मल्टीबैगर स्टॉक है, अच्छा खासा रिटर्न्स लोगों को यहाँ पर ऑलरेडी आ चुका है। बहुत लंबे समय से जिन्होंने होल्ड किया उनको तो बहुत ही जबरदस्त रिटर्न आया। छह महीने में, सिक्स मंथ्स में चेक करेंगे फ्रेंड तो देख सकते हैं यहाँ पर लगभग ninety seven point two eight percent का रिटर्न आया। तो फ्रेंड अच्छा खासा पैसा बना है मात्र छह महीने में। एक साल में अगर चेक करेंगे तो देख सकते हैं लगभग one fifty seven point three six percent का यहाँ पर रिटर्न आया। तो फ्रेंड देख सकते हैं जो भी होल्ड करें स्टॉक को अच्छा खासा रिटर्न आ रहा है। जिन्होंने मैक्सिमम लंबे समय से होल्ड करके रखा है उन्हें देख सकते हैं two thousand three forty nine percent का रिटर्न आया। तो यानी कि फ्रेंड जिन्होंने लंबे समय से निवेश करके रखे हैं उनको उनका पैसा जो रहता है कई गुना मल्टीप्लाई हो गया, मल्टी बैगर स्टॉक है फ्रेंड। आज के दिन में देखिए कंपनी की तरफ से अपडेट आ रहा है एंड अपडेट जो है friend that is on the positive side, positive update यहाँ पर देखने को मिल रहा है। बताया जा रहा है फ्रेंड कि डिक्सन जो कि डिक्सन की होली ओन्ड सब्सिडरी पैजेट जो है उसने एंटर किया है एमओयू, साइन किया है MOU with Asus for manufacturing of notebooks. तो देखिए बताया जा रहा है कि we to inform that Dixon technology technology India limited wholly owned subsidiary Paget Electronic Private Limited has entered into an MOU with Asus India Private Limited for manufacturing of information technology product notebook देख सकते हैं, subject to signing of definitive agreement with Asus entity. तो फ्रेंड ये पॉजिटिव अपडेट आ रहा है जहां पर उन्होंने एमओयू साइन किया with Asus for manufacturing of notebook. तो फ्रेंड ये पॉजिटिव ट्रिगर है एंड मोस्ट चांसेस है फ्रेंड यहां से और आपको ऊपर का मूव देखने को मिल जाए। मूव करते हैं फ्रेंड नेक्स्ट कंपनी जो कि आपका Infosys, Infosys है वन थाउजेंड नाइन फोर्टी थ्री का भाव चल रहा है एंड यहाँ पर देख सकते हैं जीरो पॉइंट थ्री परसेंट यहाँ पर गिरावट के साथ आज के दिन में यहाँ पर क्लोजिंग देखने को मिल रहा है। एंड फ्रेंड ये भी स्टॉक जो है एक मल्टी बैगर स्टॉक है, क्यों, उसके पीछे रीजन चेक कर सकते हैं। सिक्स मंथ्स में यहाँ पर लोगों को देख सकते हैं लगभग बीस से बीस से इक्कीस परसेंट का यहाँ पर रिटर्न देखने को मिला, ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न आया। चेक करेंगे एक साल में कितना पैसा बना, रिटर्न आए तो लगभग थर्टी परसेंट का, twenty nine point six eight percent का रिटर्न आया। एंड फ्रेंड जिन्होंने स्टॉक को लंबे समय से होल्ड करके रखा है, पेशेंटली जिन्होंने होल्ड किया है, sixteen thousand six hundred and sixty four percent का रिटर्न आया। देख सकते हैं एक तरफा ऊपर का मूव देखने को मिला है, शार्प करेक्शन आया एंड then फिर फिर शार्प रिकवरी स्टार्ट हो गया। एंड फ्रेंड देखिए आज के दिन में कंपनी की तरफ से इंपॉर्टेंट अपडेट फिर से आया। यहाँ पर अपडेट है फ्रेंड देख सकते हैं थर्टीन सितंबर को रिगार्डिंग देख सकते हैं, यहाँ बताया जा रहा है डिविडेंड को लेकर के अपडेट आया। सबसे पहला चीज इनका मीटिंग का डेट जो शेड्यूल किया गया है सिक्सटीन एंड सेवनटीन अक्टूबर, दो दिन यहाँ मीटिंग चलेगी, जहां पर जो रहता है कंपनी अनाउंस करेगी अपना फाइनेंशियल रिजल्ट। देख सकते हैं रिजल्ट का अनाउंसमेंट होगा एंड प्लस जो रहता है consider declaration of interim dividend, तो डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट इस दिन आ सकता है। बताया जा रहा है financial result and proposal for interim dividend if any will be presented to the board on seventeen October. तो सत्रह अक्टूबर दो हजार चौबीस को कंपनी जो रहता है ये दो बड़े अनाउंसमेंट कर सकते हैं, एक तो है रिजल्ट एंड दूसरा डिविडेंड को लेकर के। मूव करते हैं फ्रेंड नेक्स्ट कंपनी जो कि आपका NDR auto components limited and देख सकते हैं यहाँ पर आज इसका क्लोजिंग प्राइस है सोलह सौ पंचानवे, वन थाउजेंड सिक्स नाइनटी फाइव का वन पॉइंट जीरो फोर परसेंट यहाँ पर गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने को मिल रहा है। फ्रेंड यहाँ यहाँ भी जो लोगों का रिटर्न्स आया वही बहुत ही शानदार है। सिक्स मंथ्स में 125% का यहाँ पर रिटर्न है, 125% का रिटर्न आया। एंड फ्रेंड चेक करेंगे एक साल में तो यहाँ देख सकते हैं एक साल में 227% का रिटर्न आया है। तो जबरदस्त यहाँ पर लोगों का पैसा मल्टीप्लाई हो गया, गजब का रिटर्न यहाँ पर देखने को मिल रहा है। एंड मैक्सिमम तो देख सकते हैं 2695% का। एंड यहाँ भी देख सकते हैं जिन्होंने लंबे समय से होल्ड करके रखा पेशेंटली, उनको अच्छा खासा रिटर्न्स, अच्छा खासा पैसा मल्टीप्लाई हो चुका है यहाँ पर। तो मल्टी बैगर स्टॉक है। एंड यहाँ पर देखिए आज के दिन में थर्टीन सितंबर को कंपनी की तरफ से अपडेट आ रहा है। एंड अपडेट है फ्रेंड रिगार्डिंग बोनस इशू को लेकर के। बोनस का जो रेशियो कंपनी ने फिक्स किया है वो है वन इस टू वन का। देखिए यहाँ बताया जा रहा है फॉर एवरी, अगर आपके पास एक शेयर है कंपनी उसके बदले में देख सकते हैं वन इक्विटी शेयर इशू करेगी, देख सकते हैं, यानी कि एक शेयर के बदले में एक बोनस शेयर आपको मिलेगा। एंड इसका जो रिकॉर्ड डेट फिक्स किया गया वो है 25 सितंबर, 25 सितंबर 2024 फिक्स किया गया है। So friend last date to buy share क्या रहेगा, तो फ्रेंड जो भी 24 सितंबर, 24 सितंबर तक इस शेयर को खरीद करके रिकॉर्ड डेट तक रखेंगे वो इस कॉर्पोरेट इवेंट के लिए एलिजिबल रहेंगे। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट कंपनी जो कि आपका रिलायंस इंडस्ट्रीज 2946 का भाव है, आज का क्लोजिंग प्राइस है 0.44% यहाँ पर गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने को मिल रहा है। फ्रेंड यहाँ भी जो इंपॉर्टेंट ट्रिगर है दैट इज बोनस को लेकर के, एंड प्लस ये भी स्टॉक जो है एक मल्टी बैगर स्टॉक है। सिक्स मंथ में चेक करेंगे तो 2.87% के रिटर्न है, यानी एक ही जगह पे बहुत लंबे समय से कंसोलिडेट कर रही है। अगर चेक करेंगे एक साल में तो लगभग 20% का, 20% का रिटर्न आया। एंड जिन्होंने लंबे समय से स्टॉक को होल्ड करके रखा है देख सकते हैं उन्हें लगभग 5458% का रिटर्न आया। एंड प्लस कई बार कंपनी ने डिविडेंड एंड प्लस बोनस का अनाउंसमेंट कई बार की है, इससे पहले मैंने वीडियो में आपको ये बता चुका हूं। अब एंड यहाँ पर जो रहता है कंपनी ने देखिए अनाउंसमेंट किया बोनस को लेकर के, बोनस का रेशियो वन इस वन का है, एक शेयर के बदले में कंपनी एक बोनस इशू करेगी। एंड जो रिकॉर्डेड जो रहता है that would be intimated separately, company जल्द बताएगी। एंड फ्रेंड इस बोनस को लेकर के यहाँ पर अपडेट आ रहा है। देखिए थर्टीन सितंबर को आज के दिन में कंपनी की तरफ से अपडेट आया दैट यहाँ पर इनकी पोस्टल बैलेट मीटिंग होने वाली है। एंड ये देख सकते हैं कब स्टार्ट होगा, तो ये वोटिंग प्रोसेस स्टार्ट होगा फ्रेंड 16 सितंबर 2024 को स्टार्ट होगा। एंड देखिए एंड कब हो जाएगा ये वोटिंग, तो 15 अक्टूबर 2024 को ये क्लोज हो जाएगा। यहाँ पर फ्रेंड किस चीज का ये वोटिंग हो रहा है, तो इश्यू ऑफ बोनस शेयर्स को लेकर के and increase in authorised share capital and consequent alteration to capital call clause of memorandum of association, इन दो, दोनों चीजों के लिए यहाँ पर, यहाँ पर, आ, वोटिंग होने वाली है। तो फ्रेंड ये इंपॉर्टेंट अपडेट रिलायंस की तरफ से आज के दिन में आ रहा है। मूव करते हैं फ्रेंड नेक्स्ट कंपनी जो कि आपका Bombay metric supply chain. And friend ये जो स्टॉक जो है शेयर है ये बिलोंग करती है एसएमई ग्रुप को। अल्ट्रा स्मॉल कैप स्टॉक है, 83.2 करोड़ का देख सकते हैं इसका मार्केट कैप है। वैल्यूएशन सस्ता है 24.6 का एंड इंडस्ट्री का 39.7 है, देख सकते हैं। पीयर स्कोर 7 का है, 9 से जितना करीब अच्छा माना जाता है तो 7 है, अच्छा है। प्रॉफिटेबल स्टॉक है, कोई भी शेयर प्लेज नहीं है। हाई कंपनी ने बनाया था 235 का, लो है 74 का एंड फेस वैल्यू कंपनी का है 10। एंड यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड डेट कंपनी का 3.16 करोड़ यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अच्छी चीज क्या है कि प्रमोटर होल्डिंग 70% यहाँ पर है। लेकिन फ्रेंड यहाँ पर सबसे रिस्की चीज क्या है वो है market cap, ultra small cap है, तो यहाँ पर अच्छी खासी आपको वोलेटिलिटी देखने को, उठा पटक देखने को मिल सकती है। फ्रेंड यहाँ कंपनी की तरफ से अपडेट आ रहा है रिगार्डिंग देख सकते हैं वो है बोनस बोनस इशू को लेकर के। बोनस का जो रेशियो है वो है वन इस टू वन का, यानी कि फ्रेंड एक शेयर के बदले में कंपनी एक बोनस इशू करेगी। एंड यहाँ पर देखिए इसका रिकॉर्ड जो फिक्स किया गया वो है फोर्थ अक्टूबर 2024 का। Last date to buy share क्या रहेगा, तो थर्ड अक्टूबर, तीन अक्टूबर तक जो भी शेयर को खरीद करके रिकॉर्ड डेट तक रखेंगे वो इस कॉर्पोरेट इवेंट के लिए एलिजिबल रहेंगे। ये स्टॉक है एसएमई ग्रुप को बिलोंग करती है, तो थोड़ा रिस्की भी हो सकता है। तो फ्रेंड ये था complete update regarding five stocks. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.